RCA Education Hub में आपका स्वागत है प्रिय दोस्तों मैं आपको आज RCA School का अपना एप RCA बानसुर अलवर को सभी अध्यापक गणों को केसे चलाना है उसके बारे में बताने जा रहा हूं तो इसको आप ध्यान से सुनिएगा समझिएगा फिर अपनी ओनलाइन स्टेडिय में इसका यूज करिएगा तो देखिए दोस्तों सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में जाकर RCA बानसुर अलवर एप इंस्टोल करना है यह यहाँ पर मैंने पहले से इंस्टोल कर रखा है इसको आप ओपन करोगे ओपन करने के बाद में इसमें आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है जो आपने स्कूल में रजिस्टर करवा रखा है उस मोबाइल नंबर पर आपका OTP आएगा वो OTP आपको इसमें फीड करना है यह OTP चार अंकों का होगा 9,3,6,0 इसको डालते ही इस तरह से आपको स्क्रीन दिखाए देगी इसमें आपको सबसे पहले बेस पर क्लिक करना है तो इसमें आपको वही बेस दिखाए देगे जिसमें आपका Online Class का Period लगा हुआ है तो समय के अनुसार आपका जिस Class में Period आता है उसमें आप क्लिक करोगे जैसे मेरा पहला Period English Medium 12th Math Class में आता है तो इसमें सबसे पहले आपको क्या करना है Study Material जो आपको अपने सब्जेट के अनुसार PDF File Send करनी है उसको इसमें Add करोगे आप Add करने के लिए आप Add Option पर क्लिक करोगे तो इसमें आपको ये चार Option दिखाए देंगे वो सकता है आपके Study Material में Image जो पर Possible आपको इसमें PDF File ही बेजनी है इसमें आपको PDF File Attest करने के लिए Upload Documents पर आप क्लिक करोगे तो आपको इस तरह से पोस्सारी PDF File जो आपने बना रखी है वो आ जाएगी जैसे मैंने इसमें 12th English Medium के लिए कोई File सेलेक्ट करते हैं ये अपने PDF File में सेलेक्ट हो गई है अब ये Upload हो जाएगी ये देखी इसमें आपको अपना नाम दिखाए देगा और जो आप उसका Title डालोगे वो Title आपको दिखाए देगा ये एड होने के बाद में आपको इससे समंदित YouTube वीडियो इसमें एड करना है इसी लाइन में आगे आपको वीडियो पर किलिक करना है वीडियो पर किलिक करने के बाद में वही एड ओप्सन आएगा एड ऑप्सन में आप या तो अपने Subject का folder बना लो या फिर आप न्यू वीडियो पर जाकर किलिक करो अब इसमें आपको यहाँ पर add video और फिर इसके नीचे आएगा video link और फिर आएगा paste link तो paste link अब आपको इसमें क्या करना है आप इसको पहले minimize कर दो फिर आप अपने whatsapp पे जाओ क्योंकि अजेसर आपको video send करेंगे तो आप जेसे वार्सप पे जाओगे तो अजेसर के द्वारा भेजा गया video आप इसमें देखोगे कि किस date को कौन सा video भेजना है और सबसे ज़्यादा ध्यान ये रखना है आपको कि आपको देखना यही है कि आपको पड़ाया मेटर और आपका video दोनों सेम होना चाहिए पड़ाया मेटर और वीडियो अलग अलग ना हो इसका विशेज ध्यान रखे तो जैसे मैंने इसमें 12th English Medium का कोई वीडियो यहाँ पर आप क्या करो इसको जो इसका लिंक है उस पर आप किलिक करोगे तो ये यूटूब में चल जाएगा यूटूब में चलने के बाद में इसमें आप फेर पे क्लिक करोगे तो यहाँ से आप इसमें कोपी कर लोगे कोफी करने के बाद में वापिस इसको मिनिमाइज करो मिनिमाइज करने के बाद में वापिस उसी एप में आपको जाना है और इस पेस्ट लिंक पर आप जैसे ही प्रेस करोगे तो यहाँ पर पेस्ट आजाएगा और यह आपका लिंक यहाँ पर पेस्ट हो जाएगा अब आप इसको चेक लिंक पर क्लिक करने के बाद में अपना वीडियो यहाँ पर आ जाएगा यह देखिए इसकी केटेगरी आप लिख सकते हो कौन सी क्लास का है यसे मैं लिखा आपका यह 12 इंगलिश मीडियम यह लो अब यह एड वीडियो अब यह वीडियो क्या है एग्जिस्ट नहीं कर रहा है इसलिए मैं इसकी क्लास सेंज कर रहा हूँ 11 इंगलिश मीडियम में यह लो अब यह वीडियो एग्जिस्ट नहीं करेगा क्योंकि इस नाम से वीडियो मैं पहले डाल चुका हूँ तो आप इसमें यहाँ पर वीडियो का विशेज द्यानकना एक बार वीडियो डलने के बाद में वीडियो दुबारा नहीं डलेगा जैसे आप इसमें यहाँ पर क्लिक करोगे यह वीडियो सम्मिट हो जाएगा इसके बाद में आपको वीडियो सम्मिट कर दिया उसके बाद में आपको उस ओनलाइन क्लास से समंदित मेटर का आपको बच्चों को असाइनमेंट देना है अब उस असाइनमेंट में आपको चार से पाथ क्युशन कम से कम तीन क्युशन मैक्जिमम पाथ क्युशन आपको देने ही है clear तो वो आपको अपने नोड से अलग रखने है तो उसमें आपको Aid Assignment करोगे तो यहाँ पर यह All Student पहले से लिखा हुआ आएगा फिर आपको उसका Topic कि किस Topic से आप दे रहे हो उसके बाद में आपको Submission Deadline यहाँ पर विशेज ध्यान देना है आपको Submission Deadline में आप क्या करोगे यह देखे आप Submission Deadline में आपको यह ध्यान अखना है कि आप अभी 15 दिनों के लिए बच्चों को जिस दिन आप पढ़ाने जा रहे हो उससे 3 दिन की डेट और समय 5 बजे तक साम को 5 बजे तक डेट 3 दिन के बाद और समय साम को 5 बजे तक आपको इसमें नोट करना है फिर आप इसमें आगे Allow Late Submission इसमें कर सकते हो तो वो लेट भी सम्मिट कर सकता है और नहीं करोगे तो आपको जो डेट और टाइम दिया है उसी से पहले बच्चा उसको सम्मिट कर सकेगा फिर इसमें आपको यहाँ पर Lation या जो भी आप दे रहे हो उसके बारे में Discretion लिखना है फिर आप क्या Assignment दे रहे हो उसको Attest करने के लिए आप Add Attestment पर क्लिक करोगे तो आपका Documents PDF फाइल है तो आपका Assignment है वो Image में ही हो तो अच्छा रहेगा यह Image यहाँ पर मैंने क्लिक कर दी है यहाँ से कोई भी Image जैसे मैंने यह Image बच्चों को देना है यह Done कर दिया Image क्लिक होगी अब यह इसको अपन Done कर देंगे कि इसमें Topic का नाम नहीं है तो वो डाल दो आप C-H-E-M और यहाँ पर Lation डाल दो Lation No.23 जो भी आपका चल रहा है अब इसको आप डेट 10 में आपको करना है जैसे मैंने आपको आज 6 तारीके 7, 8 और 9 तारीका इसमें मैंने आपको समय दे दिया है 9 October ठीके और टाइम में इसमें दे रहा हूँ लगबग 5 बजेगा यह आपका हो गया 9 October 2020 5 साम को 5 बजे तक इसमें बच्चा इसको सम्मिट कर सकता है अब इसके बाद में इसको अपन डन कर देंगे यह फाइल इसमें सम्मिट हो जाएगी अब आपको अगर असाइनमेंट आने के बाद में इसको चेक करके वापिस भेजना है तो उसके लिए भी आपको असाइनमेंट देने के बाद में आपको अपने असाइनमेंट कितने बच्चों ने सम्मिट किया उसकी रिपोर्ट आपको स्क्रीन पर दिखाए दे जाएगी कि कितने को आपने बेज दिया और कितनों ने आपको वापिस सम्मिट करवा दिया उसकी रिपोर्ट यहाँ पर आपको दिखाए देगी इस तरीके से क्लियर जैसे ये किसी बच्चे ने सम्मिट किया हुआ है तो इस क्लास में 39 स्टुडेंट है तो उसमें से एक बच्चे ने असैन्मेंट को वापिस सम्मिट किया हुआ है तो यहाँ पर इस डेट को वो सम्मिट एट दिखाए हुआ है इसमें से देखो सारे बच्चे पेंडिंग है केवल एक बच्चे ने वो assignment submit किया हुआ है तो वो submitted दिखाई देगा answer भी कितने नों दिया हुआ आपका सारा status भी आ जाएगा इस पे इसके बाद आपको किसी बच्चे को particular message बेजना है या इस class में बेजना है तो आप चेट के माध्यम से अपनी class में जैसे मैंने यहाँ पर ये हिंदी मीडियम 11AZ class में कोई भी message बेजना है सभी विध्यारतियों को किसी भी matter से समन दिये तो आप यहाँ पर लिख सकते हो या कोई particular matter बेजना है तो उसका document या image upload कर सकते हो जो वीडियों से समन दित हो प्लस आपको अपनी class का time का ध्यान रखना है जिसमें निर्धायत समय पर आपकी class हो और student के द्वारा भेजे गए सभी doubts time पर clear हो जाए दिये गए date वर समय पर अगर आपको फिर भी इस app में कोई समझने में परिशानी हो तो मैं आपको एक नंबर दे रहा हूँ नंबर नोट कीजिएगा 9001455881 9001455881 इस नंबर पर आप समपर कर सकते हो जिससे कोई भी doubt आपका clear हो जाएगा Thank you दोस्तों